जी हाँ बच्चों, आज के इस वीडियो में Pravah English workbook class seven और सिक्स के लिए जो आपकी वर्कबुक है, इसके वर्कशीट नंबर एक से लेकर के तो वर्कशीट नंबर पाँच तक सभी वर्कशीट के उत्तर बच्चों आपको इस एक ही वीडियो में बताए जाएंगे। तो आपको कोई भी वर्कशीट सॉल्व करना हो, वर्कशीट नंबर एक से लेकर के पाँच तक आप इस वीडियो को देख करके आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए बच्चों, बिना देर किए हम वर्कशीट नंबर एक से आपका सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। जैसे कि बच्चों आप देख सकते हो, वर्कशीट नंबर एक की कॉम्पिटेंसी हमें दी है, listen to the instruction and respond appropriately. अब बच्चों क्वेश्चन नंबर वन में हमें दिया है listen to your teacher and circle the words that relate to the theme of festival. देखिए बच्चों, हम वर्कशीट सॉल्व करें इससे पहले मैं आपको बता दूं, किसी भी क्वेश्चन को आपको रटना नहीं है। यहाँ से जो मैं आपको क्वेश्चन अच्छे से समझाऊं, सभी क्वेश्चन को अच्छे से समझना है। जैसे कि बच्चों इसमें हमें करना है लिसन टू your teacher, मतलब आपके टीचर को आपको सुनना है, and circle the words that relate to the theme of festival, और ऐसे शब्द जो किसी त्यौहार से मैच करते हैं उन्हें सर्कल करना है। जैसे कि बच्चों दशहरा, फुटबॉल, सेलिब्रेट, होली और क्राइंग। अब इसमें दशहरा जो है एक त्यौहार है और जो होली है ये एक बच्चों त्यौहार है। सेलिब्रेट मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को मनाना, जैसे कि हम त्यौहार सेलिब्रेट करते हैं तो सेलिब्रेट पर भी क्या बनाएंगे, गोला बनाएंगे, क्योंकि त्यौहार से रिलेटेड किसी भी चीज़ पर हमें बनाना है, है ना। जो त्यौहार से रिलेट करते हैं उन पर सर्कल बनाना है। तो आप गोल घेरा बना लीजिएगा किस किस पर, एक दशहरा पर, एक सेलिब्रेट पर, एक होली पर, ठीक है। अब चलिए बच्चों, इसके बाद में हम अगला क्वेश्चन आपका देख लेते हैं। जैसे कि इसी में आपको दिया है स्कूल हैप्पीनेस, फायर क्रैकर्स और फेयर। अब बच्चों इसमें से हम हैप्पीनेस पर बनाएंगे, क्योंकि त्यौहार के टाइम पर हमें क्या होता है, खुशी होती है, तो एक हैप्पीनेस पर हमने बनाया, फायर क्रैकर्स पर बना लेंगे, क्योंकि बच्चों जब दिवाली आती है, त्यौहार आता है, तो इस टाइम पर हम क्या पटाखे चलाते हैं। और फेयर, फेयर तो बच्चों मेला, त्योहारों के टाइम पर क्या मेला लगता है, इसलिए इन तीनों पर हम क्या लगा लेंगे, सर्कल बना देंगे। चलिए नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। तो बच्चों अगले अगली लाइन में हमें क्या क्या दिया है, एक दिया है हमें enjoy, evil, rakhi, sweets, set. अब बच्चों इसमें देखिए, एक तो एंजॉय, त्यौहार को हम क्या करते हैं, एंजॉय करते हैं, तो इस पर हम गोल घेरा बना लेंगे। एक राखी पर बच्चों बना लेंगे, और एक स्वीट्स, त्योहारों पर हम क्या मिठाई बनाते हैं, स्वीट्स मतलब होता है मिठाई, तो एक इस पर बना लेंगे। तो ये तीनों त्यौहार से रिलेट करते हैं, इस पर हमने गोल घेरा बनाया। अब चलिए अगला क्वेश्चन समझ लेते हैं, गार्डन, पीपल, विलेज और लेजीनेस। तो बच्चों गार्डन, गार्डन मतलब तो बगीचा होता है, पीपल मतलब व्यक्ति होते हैं, विलेज मतलब काम होता है, लेजीनेस मतलब तो आलसी, आल आलसपन होता है। तो बच्चों इनमें से एक पर भी किसी पर भी गोल घेरा हम नहीं बनाएंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद वाला क्वेश्चन देखते हैं, question number second, listen to your teacher and tick the sentence that the relate to the theme of festival. आपके टीचर को सुनना है और उस वाले पर आपको टिक करना है जो किसी फेस्टिवल से रिलेट करता हो। जैसे कि बच्चों पहले क्वेश्चन में हमें दिया है Seema travel by her cycle to get the fair ground. Seema क्या करती है, साइकिल से ट्रेवल करती है और कहाँ, फेयर ग्राउंड में जाती है। तो बच्चों एक तो इस पर आपको बना लेना है ठीक है। I love eating sweets that my brother makes on Diwali, तो बच्चों एक इस पर आप बन राइट का टिक लगा दीजिएगा। She can very angry sometimes, तो इस पर हम कुछ नहीं करेंगे। Can you come here please, इस पर भी बच्चों हमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। पहले पहले की जो आपको दो ए और बी वाला दिया है बच्चों, इन पर आपको राइट का चिन्ह लगा देना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, और सी वाला और डी वाला, सी वाला और डी वाले पे बच्चों आपको कुछ नहीं करना है। इसके बाद में जो ई वाला है, my mother made a very delicious dish of Eid, तो बच्चों ये क्या ईद मतलब त्यौहार से रिलेटेड हो रहा है, तो एक इस पर राइट का चिन्ह लगा देंगे। Ganesh can read English newspaper now, तो इस पे बच्चों हम कुछ नहीं करेंगे। We celebrate Holi with our teachers, तो एक बच्चों हम इस पर राइट का चिन्ह लगाएंगे क्योंकि इसमें होली की बात की जा रही है और होली क्या है, एक त्यौहार है, ठीक है। तो बच्चों चलिए ये क्वेश्चन के बाद में हम देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। वर्कशीट नंबर टू आपकी आ जाती है, इसकी कॉम्पिटेंसी हमें दी है recites rhymes and rise and writes the response. तो ये जो हमें पोएम दी है इसे हमें रीड करना है बच्चों, ठीक है। Recite the given rhyme and discuss the given question with your friend. जो क्वेश्चन दिए हैं अपने दोस्तों के साथ में आपको डिस्कस करके। अब जैसे कि बच्चों आप देख सकते हैं, who do you wish to thank, आप किसको thank करना चाहोगे, ठीक है। तो I wish to thank the God, तो मैं भगवान को thank यानी कि धन्यवाद करना चाहूँगा। I wish to thank the God, ठीक है बच्चों, ये लाइन आपको आंसर में कर लेनी है। नेक्स्ट हम देखते हैं why do you want to thank them, आप उन्हें क्यों धन्यवाद देना चाहेंगे। तो बच्चों आंसर में लिखेंगे I want to thank them for giving the sweets world, यानी कि ये जो मीठा संसार है ये देने के लिए, फॉर फूड भोजन देने के लिए, फॉर बर्ड्स मतलब पक्षी देने के लिए, फॉर एवरीथिंग और सभी चीज़ों के लिए मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा, ठीक है बच्चों। तो ये आपका आंसर है, यहाँ से यहाँ तक आप नोट कर लेंगे। चलिए इसके बाद में हम अगला क्वेश्चन यानी कि अगली वर्कशीट आपकी सॉल्व कर लेते हैं। ये है आपकी वर्कशीट नंबर तीन, इसकी कॉम्पिटेंसी हमें दी है identifies familiar object seen in the picture around. Given below are some things that we use in our day by day lives, speak and write their names in the given space. बच्चों जो हमें जगह दी है ये डेली यूज़ में आने वाली कुछ चीज़ें हैं, इनके नाम हमें बताना है फोटो देख करके, और ऊपर जो जगह दी है उसमें लिखना है। जैसे कि बच्चों ये है चप्पल्स यानी कि क्या है स्लीपर्स, तो हमने स्लीपर लिखा। अब इसके बाद में क्या करेंगे बच्चों, इधर आप देख सकते हो ये एक केप है, तो केप के लिए हम क्या लिख देंगे, हेड, ठीक है। केप भी लिख सकते हो, केप मतलब भी बच्चों वही होता है, और एच ए टी हेड भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये बच्चों जो दिया है ये है ग्लोब, है ना, इसमें पूरे जो पृथ्वी होती है इसका पृथ्वी टाइप से बना होता है, तो ये क्या है ग्लोब है, इसे इंग्लिश में ग्लोब बोलते हैं, तो ग्लोब हमने लिखा। चलिए इसके बाद में जो जस्ट नीचे आपको चित्र दिए गए बच्चों, एक घड़ी का दिया गया है, घड़ी को इंग्लिश में हम वॉच बोलते हैं, तो यहाँ पर आप क्या कर दोगे, वॉच लिख दोगे। फिर बच्चों एक कैमरे की यहाँ पे पिक्चर दी है हमें, तो इसमें हम क्या लिख देंगे, इसमें हम लिख देंगे कैमरा। नेक्स्ट बच्चों हमें एक हॉस्पिटल टाइप से दी है क्योंकि इस पर प्लस का निशान लगा है और प्लस का निशान हॉस्पिटल पे लगा होता है, है ना। प्लस का निशान नहीं होता तो एक नॉर्मल बिल्डिंग होती, लेकिन इसमें प्लस का निशान लगा है यानी कि ये हॉस्पिटल है। अब जो नीचे हमें जूते दिए गए हैं, जूते को इंग्लिश में हम बोलते हैं शूज़, है ना, तो शूज़ लिख देंगे। और बच्चों एक लैपटॉप हमें दिया गया है तो लैपटॉप हम लिख देंगे। नेक्स्ट में बच्चों एक कूलर हमें दिखाई दे रहा है तो यहाँ कूलर लिख देंगे। चलिए इसके बाद में हम अगला क्वेश्चन समझ लेते हैं। तो बच्चों एक नीचे हमें वाटरमेलन यानी कि तरबूज दिया गया है तो इस तरबूज पे हम तरबूज का हम वाटरमेलन लिख देंगे। और फिर बच्चों एक अलमारी हमें देखने को मिल जाएगी, इसलिए यहाँ पे अलमीरा लिख देंगे। नेक्स्ट में बच्चों एक बोतल हमें दी गई है तो यहाँ पे हम बोतल लिख देंगे। ठीक है बच्चों, चलिए ये आपका कंप्लीट हुआ है। इसके बाद में हम देख लेते हैं वर्कशीट नंबर आपकी four, listen to the rhyme and identify rhyming word. तो बच्चों इन्हें हमें रीड करना है, ठीक है। चलिए हम इसे रीड कर लेते हैं। और write some rhyming word for the rhyme, क्या करना है, कुछ राइमिंग वर्ड लिखना है इस जो पोएम हमें दी इसमें से। और write some opposite words from the rhymes, जो कुछ लाइन्स हमें दी है इनमें से कुछ अपोजिट और कुछ राइमिंग वर्ड लिखना है। तो सबसे पहले बच्चों जो आपको ये बॉक्स दिया है राइमिंग वर्ड के लिए, इसमें आप क्या लिखोगे, बस का आप लिखोगे अस, राउंड का आपको करना है ग्राउंड, सिटिंग का बच्चों होगा राइडिंग और वॉकिंग का होगा पासिंग। ठीक है, ये चारों वर्ड्स आप लिख लोगे। इसके बाद में हमें जो अपोजिट वर्ड लिखने हैं, अपोजिट में आप क्या क्या लिखोगे, अप, अप मतलब होता है ऊपर, तो डाउन हम लिखेंगे, डाउन का मतलब होता है नीचे। बैक लिखेंगे, बैक का मतलब होता है पीछे, फ्रंट लिखेंगे, फ्रंट का मतलब होता है आगे। चलिए ये क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हुए। अब बच्चों यहाँ पर वर्कशीट नंबर फाइव यानी कि वर्कशीट नंबर पाँच आ जाती है। इसमें हमें करना क्या है, fill in the blanks with the describing words given in the box. तो फिल इन the blanks हमें भरना है, कुछ वर्ड्स हमें ऑलरेडी दिए गए हैं फिल इन the blanks को कंप्लीट करने के लिए। जैसे कि बच्चों आप देख सकते हो, great, clean, heavy, dirty, sharp, curly, helpful, brave, red, bright, ये सभी वर्ड्स हमें दिए हैं। ठीक है, अब देखिए कंप्लीट कैसे करेंगे हम। फर्स्ट वाला जो हमें दिया है, I your bag is too heavy, तो बच्चों इस वाले में हमारा आ जाएगा हैवी। नेक्स्ट हम देखेंगे I have a sharp knife, यानी कि मेरे पास में एक नुकीला नाइफ है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट हम देखते हैं her room is so clean, तो बच्चों उसका रूम क्या है, बहुत ही स्वच्छ है, इसमें आपका आ जाएगा क्लीन। फिर बच्चों जो आपका चौथा वाला है, चौथे वाले में आप लिखोगे my sister's hair are curly, मेरे जो सिस्टर के हेयर हैं, बाल हैं, वे कैसे कर्ली हैं। I don't like dirty streets, तो मुझे डर्टी यानी कि गंदा स्ट्रीट पसंद नहीं है। All teachers in my school are helpful, मेरे स्कूल में जो विद्यालय में टीचर्स हैं यानी कि शिक्षक हैं, वे सभी क्या है, हेल्पफुल हैं, यानी कि सभी मदद करने वाले हैं। Maharana Kumbha was a great king, Maharana Kumbha जो थे वह एक क्या थे, महान राजा थे, तो इसमें बच्चों आपका आ जाएगा ग्रेट। नेक्स्ट है all brave soldiers visited New Delhi, जो सभी बहादुर जवान हैं वह क्या न्यू दिल्ली विजिट करने वाले हैं।
और the sunlight is so bright, sun की जो लाइट होती है, सूर्य का जो प्रकाश होता है वह क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा ब्राइट यानी कि चमकीला होता है। तो जो इसमें आपका आ जाएगा bright. Beenu has a red dress, Beenu के पास क्या लाल कलर की ड्रेस है, लाल कलर के कपड़े हैं। अब बच्चों ये आपका कंप्लीट हो चुका है वर्कशीट नंबर एक से लेकर के पाँच तक। अगर आपको इसके बाद वाले वर्कशीट के आंसर्स देखने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दिया है, या फिर बच्चों आप चैनल पर जा कर के देख सकते हो।